नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे दिनांक 12 दिसंबर 2021 का दिन मित्रों कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। पंचांग के अनुसार देखें मित्रों तो 12 दिसंबर को रविवार का वार है, साथ में अगहन मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है और उत्तर भाद्रपदा नक्षत्र है और चंद्रमा जो है वह मीन राशि में संचार करेंगे। तो ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का कन्या राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा, व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्र विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं, क्या खुशखबरियां हैं, मित्रों समस्त जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। आप सभी से विनम्र अनुरोध करते हैं कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा मित्रों, क्योंकि वीडियो के बीच में जहां बहुत खास सावधानियां हम आपको देने वाले हैं तो वहीं वीडियो के अंत में रविवार के दो ऐसे उपाय हम आपको बताने वाले हैं जिन्हें आजमाने में ना ही आपको कोई धन लगाना है, ना ही कोई पूंजी लगानी है। मित्रों, इन उपायों को आजमा कर आप अपने अंधकार रूपी जीवन में एक उजियाला भर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मित्रों, जो भी भक्त अपनी माँ से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में केवल माता रानी के सच्चे भक्त ही प्रेम से जय माता दी लिखिएगा। माता रानी उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेगी। तो चलिए मित्रों, वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरु जी के एक छोटे से अनमोल विचार से। तो मित्रों, गुरु जी कहते हैं कि जिंदगी में जो भी करना है खुद के भरोसे और अपने दम पर कीजिए, लोगों के भरोसे नहीं, क्योंकि लोग कंधों पर तभी उठाते हैं जब मिट्टी में मिलाना हो, लेकिन जब आपको कामयाब करना हो तब लोग अक्सर आपको नीचे ही गिराने की कोशिश करेंगे। इसलिए मित्रों, जीवन में हमेशा आप कोई भी छोटा या बड़ा काम करें तो खुद के ऊपर आत्मविश्वास रखिए, खुद के दम पर पूरा करने की कोशिश करें, क्योंकि मित्रों ये दुनिया बहुत ही जालिम है। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए मित्रों, बात करते हैं अगले 24 घंटे यानी कि 12 दिसंबर के महत्वपूर्ण राशि फल की। तो मित्रों, कोई मन वांछित काम मन के मुताबिक तरीके से सफल ना होने की वजह से मन कुछ व्यतीत रहेगा, परंतु हिम्मत ना हारे और प्रयास करते रहे मित्रों। विरोधी पक्ष आपके लिए कोई परेशानी खड़ी कर सकते हैं, लेकिन आपका कुछ भी अहित नहीं हो पाएगा, क्योंकि मित्रों इस समय आपको भाग्य का पूरा साथ मिल रहा है। व्यवसायिक मामलों में ज़्यादा सावधान रहने की जरूरत है। आपको इस मेहनत के बेहतरीन नतीजे हासिल होंगे और मशीनरी, स्टाफ आदि से जुड़ी छोटी मोटी समस्याएं उठ सकती है। अपने व्यवसाय के फैसलों में दूसरों का हस्तक्षेप बिल्कुल भी ना होने दें मित्रों, और ध्यान रखिएगा कि कुछ खास लोगों से मेल मुलाकात रहेगी, नई नई जानकारियां मिलेगी तथा बातचीत के माध्यम से आप अपने काम निकलवाने में सक्षम रहेंगे। मित्रों का साथ और सहयोग आपकी हिम्मत और हौसले दोनों को बढ़ाएगा।
और मित्रों, अनावश्यक खर्चों के बढ़ने से थोड़ी सी दिक्कतें आ सकती है, इसलिए अभी से अपना बजट बनाकर चलें तो आपके लिए उचित रहेगा। और ध्यान रखें कि किसी कानूनी पंचड़े में भी फंस सकते हैं, इसलिए मित्रों ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन बिल्कुल भी ना करें। और वाहन चलाते समय बहुत ही सावधानियां बरतनी है। और कारोबारी संबंधित गतिविधियों के लिए समय आपके पूरी तरह से पक्ष में है। नए प्रस्ताव मिलेंगे, लोगों के साथ मेलजोल बढ़ाना आपके लिए मित्रों फायदेमंद साबित होगा। और पार्टनरशिप संबंधित व्यवसाय में प्रत्येक गतिविधियों पर नजर रखना अति आवश्यक है। दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानियां उत्पन्न हो सकती है, परंतु स्थिति को संभालने का दायित्व आप पर ही रहेगा मित्रों। और प्रेमी प्रेमिका के बीच भावनात्मक संबंध मजबूत होंगे। मित्रों, एलर्जी तथा खांसी जुकाम जैसी छोटी सी परेशानी होने पर लापरवाही बिल्कुल न बरते, तुरंत इलाज ले मित्रों, क्योंकि सेहत जो है वह इंसान की सबसे महत्वपूर्ण पूंजी होती है, तो इसके प्रति बिल्कुल भी लापरवाही ना बरतें। ग्रह गोचर बिल्कुल अनुकूल है, उचित समय पर उचित निर्णय लेना आपको सफलता देगा। एवं विद्यार्थियों को करियर संबंधित किसी समस्या का समाधान मिलने से उत्साह में वृद्धि होगी एवं व्यक्तित्व में भी निखार लाने के प्रयास सफल रहेंगे। मित्रों, ध्यान रखिएगा कि व्यवसाय में अभी जैसा है वैसा ही चलने दे, लेकिन मित्रों अगर आप कुछ नया या कुछ परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो उस पर आप अमल भी कर सकते हैं। और इस समय वर्तमान ग्रह स्थिति आपको अद्भुत शक्ति भी प्रदान कर रही है। विद्यार्थियों को प्रतिस्पर्धा संबंधित कार्यों में सफलता मिलेगी एवं धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों में कुछ समय अवश्य व्यतीत करें, इससे आपको मानसिक सुकून और शांति मिलेगी। मित्रों, अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करने के लिए अत्यधिक ध्यान देने की भी जरूरत है, क्योंकि जब आप अपनी योजनाओं पर पूरी तरह से ध्यान केंद्रित रखेंगे तो आपको आपके जीवन में जो भी रास्ते हैं वह स्पष्ट दिखाई देंगे। और फोन अथवा मित्रों के साथ घूमने फिरने में अपना समय व्यर्थ ना करें। किसी पड़ोसी के साथ कहा सुनी होने से जैसी स्थिति भी बन सकती है, तो पड़ोसियों से भी आपको संबंध सुधारने पर ध्यान देना होगा। और वर्तमान समय में व्यवसाय में नई टेक्नोलॉजी की जानकारी रखना अधि आवश्यक है। मित्रों, अपनी व्यवसायिक कार्यप्रणाली में कुछ बदलाव लाने का प्रयास करें। पब्लिक रिलेशन आपके लिए व्यवसाय संबंधित नए स्रोत उत्पन्न कर सकते हैं एवं कोई शुभ समाचार मिलने से पारिवारिक वातावरण खुशनुमा रहेगा और सकारात्मक रहेगा। साथ ही प्रेम संबंधों में भी काफी नजदीकियां बढ़ेगी मित्रों, जिससे आपके प्रेम संबंधों में भी पार्टनर चार चांद लगाएंगे एवं मित्रों दिनचर्या में कुछ सकारात्मक परिवर्तन महसूस करेंगे। आपके अंदर रिस्क लेने की भी प्रवृत्ति रहेगी जो कि फायदेमंद साबित होगी, क्योंकि मित्रों जब तक आप रिस्क नहीं लेंगे तब तक आप जीवन के अनुभवों को महसूस नहीं कर पाएंगे। और परिवार के किसी वरिष्ठ व्यक्ति द्वारा महत्वपूर्ण सलाह मिलेगी एवं समाज में भी आपका विशेष मान सम्मान बढ़ेगा। परंतु अपने कार्यों को योजनाबद्ध तरीके से व्यवस्थित ना करने की वजह से आप नुकसान खा सकते हैं।
यानी कि आप चोट खा सकते हैं। इसलिए मित्रों, जो भी योजना आपने बनाई है उसी योजना के अनुरूप अपने कार्य को अंजाम दे। बेहतर होगा किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह अवश्य लें एवं खर्चों की अधिकता रहेगी, परंतु साथ ही साथ आय के साधन भी प्रशस्त होंगे, इसलिए अधिक परेशान होने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है मित्रों। इस वक्त व्यवसायिक पार्टियां और मार्केटिंग संबंधित कामों को बढ़ाने में ध्यान दें। नया काम शुरू करने के लिए समय अच्छा नहीं है और मार्केटिंग संबंधित कामों में खास तौर से अपना ध्यान रखें मित्रों। उचित ऑर्डर मिल सकते हैं एवं नौकरी पेशा लोगों को कोई विशेष अथॉरिटी भी अवश्य मिलेगी। मित्रों, दाम्पत्य जीवन में बहुत काफी हद तक सुख में रहेगा एवं आपकी भावुकता और मधुरता प्रेम संबंधों में और अधिक नजदीकियां बढ़ाएगी। साथ ही घुटनों व जोड़ों के दर्द जैसी कोई पुरानी समस्या फिर से उभर सकती है। गैस और बादी वाली चीजों का बिल्कुल भी सेवन ना करें और परिवार की सुख सुविधाओं संबंधित वस्तुओं के लिए शॉपिंग आदि हो सकती है। लेकिन इस शॉपिंग में मित्रों आपको बजट का ध्यान रखना है, क्योंकि इससे आपकी आर्थिक स्थिति डगमगा सकती है। और साथ ही साथ विद्यार्थियों की पढ़ाई या करियर से संबंधित किसी समस्या का समाधान मिलने से आप तनाव मुक्त महसूस करेंगे। किसी भरोसेमंद व्यक्ति से अपनी योजनाएं शेयर करने पर आपको उचित सलाह मिलेगी एवं इस समय आर्थिक कश्मकश जारी रहेगी। जी हाँ, जिसकी वजह से जरूरी खर्चों में भी कटौती करनी पड़ सकती है। तो मित्रों ध्यान रखिएगा कि फिजूल खर्चे जो हैं आपको पूरी तरह से नियंत्रण में रखने हैं एवं छोटी-छोटी बातों पर परेशान हो जाना आपका स्वभाव रहेगा और रिश्तेदारों के साथ संबंधों में खटास बिल्कुल भी ना आने दे, क्योंकि मित्रों रिश्तों को बचा कर रखना आप बखूबी जानते हैं, लेकिन इन रिश्तों में बिल्कुल भी दरार ना आए इस बात का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। कार्य क्षेत्र में भरपूर मेहनत और क्षमता से टारगेट हासिल कर लेंगे। कुछ चुनौती आएगी, लेकिन इन चुनौतियों का सामना भी आप आसानी से कर लेंगे एवं कार्य क्षमता को साबित करने के लिए बहुत मेहनत की जरूरत पड़ सकती है। और मित्रों इस मेहनत का फल आपको समय के साथ जल्दी ही मिलेगा, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि किस समय क्या कार्य करना है, किन योजनाओं को अमल में लाना है। और ध्यान रखिएगा कि ऑफिस में भी काम ज़्यादा रहेगा तो इस वजह से भी आपके ऊपर काम का दबाव बना रहेगा। व्यवसायिक तनाव को परिवार की सुख शांति पर हावी ना होने दे मित्रों। प्रेम संबंधों को मधुर बनाने के लिए रिश्तों को समय देना जरूरी है, क्योंकि जब तक आप प्रेम संबंधों में रिश्तों को समय नहीं देंगे तब तक आपके प्रेम संबंधों में कुछ गलतफहमियां उत्पन्न होती रहेगी और गलतफहमियों की कोई दवा नहीं होती है मित्रों, इसलिए ध्यान भी रखिएगा। और अचानक ही किसी घनिष्ठ व्यक्ति से मुलाकात से प्रसन्नता होगी। संपत्ति संबंधित कोई विवाद शांतिपूर्ण तरीके से हल हो सकता है एवं किसी पॉलिसी अथवा एक प्रॉपर्टी आदि में निवेश करने के लिए अनुकूल समय है।
मित्रों, लेकिन आपको कुछ सावधानियां भी बरतनी है कि जब भी आप किसी प्रॉपर्टी अथवा पैसे निवेश करने की सोचें या आप पैसे निवेश भी करें तो उस पर अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लेना है कि किस हद तक आपको निवेश करना है। पहले तो इस पर विचार करना होगा, फिर उस पर अच्छे से जांच पड़ताल करके किसी गारंटी वाले इंसान के साथ हाथ मिलाकर आपको निवेश करना है, वरना मित्रों आपके साथ धोखाधड़ी हो सकती है और फिर आपको केवल नुकसान का ही सामना करना पड़ेगा। इसलिए निवेश संबंधित किसी भी प्रकार के कार्यों में ज़्यादा हड़बड़ी ना करें, शांति से सूझबूझ से उन कार्यों को करें। तो मित्रों बात करते हैं रविवार के उन दो छोटे से उपायों के बारे में जिन्हें आजमा कर आप अपनी किस्मत चमका सकते हैं। तो मित्रों, यदि आप किसी नए कार्य की शुरुआत रविवार को करने जा रहे हैं तो विद्वानों का मानना है कि लोगों को उससे पहले गुड़ या मिठाई खाकर पानी पी लेना चाहिए। इसके अलावा मित्रों, रविवार को आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करने की भी सलाह दी जाती है। मान्यता है कि इसका पाठ करने से घर में बरकत आती है और सारे दुख दर्द दूर होते हैं। साथ ही मित्र, ज्योतिषाचार्य यानी कि हमारे गुरुजी बताते हैं कि रविवार के दिन भगवान सूर्य के ढल जाने के बाद पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाना चाहिए। इससे मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में इजाफा होती है। वहीं चार मुंह वाले दियों को जलाने से कहा जाता है कि घर में यश और संपत्ति में वृद्धि होती है। साथ ही ऐसा कहा जाता है कि उपाय को अपनाने से सूर्यदेव के अलावा शनि महाराज भी प्रसन्न होते हैं। तो मित्रों, इन दो उपायों को आज अवश्य आजमाइएगा। वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है मित्रों, तो वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा। वह पास में वह घंटी भी दबाकर हमारे यूट्यूब चैनल से आप सभी मित्रों अभी जुड़ जाइएगा।